Hello friends, welcome to J.S.K.M CLASSES. Myself Devendra Kumar. आज हम बात करेंगे केमिस्ट्री के कुछ ऐसे कंपाउंड जिनके रासायनिक नाम, रासायनिक फार्मूले और उनके विभिन्न नामों से वेरियस एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सो लेट्स स्टार्ट करते हैं आज का पहला compound. First compound is trinitrotoluene. Trinitrotoluene जिसका फार्मूला है C six H two C H three N O two का होल थ्राइस, ये फार्मूला होता है। इसे शॉर्ट टर्म में लिखते हैं टी एन टी। इस नाम से क्वेश्चन पूछा जाता है कि टी एन टी का फुल फॉर्म क्या होता है या फुल नाम क्या है, टी एन टी का फार्मूला क्या, ऐसा क्वेश्चन भी पूछते हैं। तो ट्राई नाइट्रोटॉलुइन होता है। इसका जो मोलर मास अणुभार होता है वो होता है 227.13 ग्राम पर मोल, अर्थात 227.13 ग्राम पर मोल होता है। इसको अदर नाम से भी जाना जाता है two four six tri nine two four six tri nitro toluol, इस नाम से भी इसे जाना जाता है। इसका जो आईयूपीएसी नेम होता है वो टू फोर सिक्स ट्राई नाइट्रोटॉलुइन होता है। तो क्वेश्चन इसके आईयूपीएसी नेम पर भी पूछते हैं कि टी एन टी का आईयूपीएसी में रासायनिक नेम क्या है, तो टू फोर सिक्स ट्राई नाइट्रोटॉलुइन होता है। इसको सबसे पहले, अ, जिसने प्रिपेयर किया था टी एन टी, सबसे पहले इसके, प्रिपेयर किया था इन 1863, यानी कि अठारह में एक German chemist Julius Wilbrand, Wilbrand इन्होंने इसको सबसे पहले प्रिपेयर, प्रिपेयर किया था। लेकिन इसको एक्सप्लोसिव प्रॉपर्टी के बारे में सबसे पहले बताया था कार्ल हाउशरमैन ने इन 1891, यानी कि अठारह सौ इक्यानवे में सबसे पहले इसकी एक्सप्लोसिव प्रॉपर्टी के बारे में कार्ल हाउशरमैन ने बताया था। इसका जो यूज होता है वो हाईली एक्सप्लोसिव यंत्र बहुत ज़्यादा ज्वलनशील पदार्थ बनाने में यूज किया जाता है फॉर मिलिट्री के लिए। ये जो होता है ये येलो कलरलेस सॉलिड के फॉर्म में पाया जाता है। Next compound is basic lead carbonate. Basic lead carbonate इसका फार्मूला है two P B C O three dot P B O H का होल ट्वाइस। इसे व्हाइट लेड के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन आता है कि बेसिक लेड कार्बोनेट का बेसिक लेड कार्बोनेट का दूसरा नाम क्या है, तो इसे व्हाइट लेड के नाम से जाना जाता है। ये कार्बोनेट और हाइड्रोक्साइड दोनों का कंबाइंड आयन होता है, अर्थात कॉम्प्लेक्स कंपाउंड होता है।
इसका जो मोलर मास होता है वो seven seven hundred seventy five यानी कि सात सौ पचहत्तर दशमलव सिक्स थ्री ग्राम पर मोल होता है। इसको अदर नाम से जाता है, इसका इसका दूसरा नाम है हाइड्रोक्रूसाइट। हाइड्रोक्रूसाइट के नाम से भी इसे जाना जाता है। इसका यूज जो होता है ये होता है इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट बनाने में इसका यूज किया जाता है, मेडिसिन दवाइयाँ बनाने में भी इसका यूज होता है। इसका जो ये कलर होता है ये व्हाइट पाउडर के फॉर्म में पाया जाता है। अपीयरेंस इसका व्हाइट पाउडर के फॉर्म में होता है। Now next compound is starch. इसे मंड नाम से भी जाना जाता है। इसका फार्मूला होता है C six H ten O five का होल एन। इस सूत्र फार्मूले से इसको जाना जाता है। एन इक्वल टू कोई भी संख्या हो सकती है। एन की संख्या निश्चित ना होने की वजह से इसका जो मोलर मास होता है वो वेरिएबल होता है, निश्चित नहीं होता है। इसके अदर नाम से जाना जाता है, इसे मंड है और एमाइलेज नाम से जाना जाता है। ये स्टार्च होता है बहुत सारे मोनोसैकेराइड के अणुओं से मिलकर बना होता है। जो स्टार्च होता है वो वाटर मतलब कोल्ड वाटर, ठंडे पानी में इनसॉल्युबल होता है। इनसॉल्युबल होता है कोल्ड, कोल्ड वाटर और एल्कोहल में ये इनसॉल्युबल होता है। इसका यूज किया जाता है फूड एडिटिव में, फूड एडिटिव में भी इसका यूज होता है और टेबलेट के मैन्युफैक्चरिंग में भी इसका यूज किया जाता है। टेबलेट की क्वांटिटी को इंक्रीज करने के लिए स्टार्च का यूज करते हैं। स्टार्च जो होता है ये व्हाइट पाउडर के फॉर्म में पाया जाता है। और next compound is acetic acid. Acetic acid इसका फार्मूला होता है C H three C double O H, acetic acid. इसको सिरका यानी कि सिरका में के भी नाम से इसको जाना जाता है। इसका जो मोलर मास और बाहर होता होता है sixteen point zero five gram पर मोल होता है, साठ दशमलव जीरो पाँच ग्राम पर मोल होता है। इसके अदर फार्मूला के फॉर्म में भी लिखा हुआ मिल सकता है। इसका main formula C S C C double H होता है, लेकिन इसे इन तरह के फार्मूले में भी लिखा हुआ मिल सकता है, जैसे C S three C O two H या C two H four O two, इन फार्मूलों में भी लिखा हुआ मिल सकता है। इसे अदर नामों से भी जाना जाता है, इसे विनेगर और हाइड्रोजन एसीटेट और मीथेन कार्बोक्सिलिक एसिड, इन नामों से भी इसे जाना जाता है। इसका जो मेन यूज होता है वो सर्वाइकल कैंसर स्क्रीनिंग में, इन डेवलपिंग एरियाज में इसका सर्वाइकल कैंसर स्क्रीनिंग में भी यूज होता है।
One percent solution acetic acid का वन परसेंट सोल्यूशन जो होता है वो एंटीसेप्टिक के फॉर्म में यूज होता है। एंटीसेप्टिक क्या होते हैं? Antiseptic are those substance which are kill or reduce the microbial growth on the living surface. Living surface पे एंड माइक्रोब्स के ग्रोथ को रोक दे या रिड्यूस कर दें, वो एंटीसेप्टिक सब्सटेंस कहलाते हैं। इसका जो करेक्टर होता है ये सुअर टेस्ट यानी कि खट्टा है, खट्टे प्रकार का इसका टेस्ट होता है। Next formula is calcium hypochlorite. Calcium hypochlorite इसे विरंजक चूर्ण के नाम से भी जाना जाता है, इसे ब्लीचिंग पाउडर भी कहते हैं। फार्मूला होता है C A O C L two, इसे ब्लीचिंग पाउडर भी कहते हैं। क्वेश्चन विरंजक चूर्ण नाम से भी पूछा जाता है। इसका मोलर मास अणुभार होता है one hundred forty eight point nine six gram पर मोल, अर्थात एक सौ अड़तालीस दशमलव नाइन छः ग्राम पर मोल होता है। इसको अदर नेम दूसरा नाम क्या है, इसे ब्लीचिंग पाउडर के नाम से भी जाना जाता है और यह कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड के नाम से भी इसे जाना जाता है। इसका जो यूज होता है वो वाटर के ट्रीटमेंट करते हैं, जैसे क्लोरीन का डिसइंफेक्टेंट के फॉर्म में यूज किया जाता है वैसे ही इसका भी यूज होता है वाटर के प्यूरिफिकेशन में। Sanitize public swimming pool, swimming pool जो होते हैं बड़े-बड़े, अ, ग्राउंड प्लेसेस पे, वहाँ को सैनिटाइज करने के लिए कैल-, कैल्शियम हाइपोक्लोराइड का यूज किया जाता है। ये जो होता है व्हाइट ग्रे पाउडर के फॉर्म में पाया जाता है। Thanks for watching this video. Like, share and subscribe my YouTube channel J.S.K.M CLASSES. Thank you.